Guys, welcome back my channel educational RK point. तो यहाँ पे आपको टॉपिक से लग ही रहा होगा कि 33 दिनों में बीएड की तैयारी कैसे करें, गवर्नमेंट कॉलेज कैसे पाएँ। जो सपना है तो क्रैक करने का, क्योंकि बहुत लोगों ने अभी तक तो फॉर्म ही फिलअप कर रहे होंगे। आपका कंपटीशन लगभग लगभग वन लाख बच्चों के साथ है और जिसमें से सीटें हैं आपकी थर्टी सिक्स थाउजेंड। ये कह नहीं सकते छत्तीस हज़ार बच्चों में, छत्तीस हज़ार में एक लाख में छत्तीस हज़ार पाना बहुत ही टफ रोल होने वाले हैं। तो आइए हम उन सब बातों को डिस्कस करेंगे कि आपको करना क्या है। फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को क्या कर दीजिए, एक बार आप सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटी वाले छोटू से बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए। और पुराने हैं जो कि आपका ये है अपना चैनल, एक बार आ जाने के बाद ये आपका अपना चैनल हो जाता है। तो आप क्या कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर एंड लाइक जरूर करें। तो आइए जानते हैं कि हमारी रणनीति क्या होनी चाहिए, यानी कि आज से और अभी से। तो आपको करना क्या है, तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको मार्केट जाना है। आपको एटलीस्ट दो मॉक टेस्ट, मैं इसलिए बोलती हूँ दो मॉक टेस्ट अभी से लेकर, यानी कि टोटल जो थर्टी थ्री डेज है हमारे पास, अभी से लेकर एक मॉक आपको मॉर्निंग में देने हैं, मॉर्निंग, और दूसरा मॉक आपको इवनिंग में देना है। तो अगर आप लोग आप लोग हमारे पेड ग्रुप से जुड़े हो तो आपको मैं ऑलरेडी मॉक बहुत सारा प्रोवाइड कर चुकी हूँ और मैं प्रोवाइड करती हूँ, तो आप एक मॉक ले सकते हो। लेकिन अगर आप लोग चाहते हो एक्स्ट्रा तैयारी करना तो कोई भी दो पब्लिकेशन का मॉक ले लीजिए। कोई भी दो पब्लिकेशन, जरूरी नहीं है कि हम जो बताए हैं वही पब्लिकेशन, जो आपको अच्छा लगे, कोई भी कैसा भी हो, दो पब्लिकेशन जिसमें कि आंसर कम रॉन्ग होने चाहिए, क्योंकि मॉक्स में आंसर रॉन्ग होते हैं। और कोशिश कीजिए कि आपके मार्क्स हर मॉक में कम से कम 80 टू 90, 80 टू 90 रहे। तो 80 से 90, 80 से 90 नंबर को के लिए आप समझ सकते हैं कि 80 से नंबर, इससे अगर कम नंबर आ रहे हैं तो समझ जाइए कि दिक्कत होने वाला है। तो अभी से कोशिश कीजिए, 40 है तो कल 50 आएंगे, 60 आएंगे, तो वो हो गए, इतना करना है। फिर इसके बाद आपको करना क्या है वो मैं अब आपको बताती हूँ। अगर आपने, जो लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं उन लोगों के लिए तो एक ही मॉक काफ़ी है, वो लोग अपना कुछ भी पब्लिकेशन को डेली दें। अगर आप चाहे तो दो मॉक ले सकते हैं, एक मॉक खत्म हो जाता है then now तो आप दूसरा मॉक बनाइए और उसको रिवीजन जरूर कीजिए। एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कैसे कि मैं आपको बता देती हूँ, मॉक देती हूँ, उसका मैं एनालिसिस जरूर यूट्यूब पे करवाती हूँ, तो आप उसे भी देख सकते हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करना है, कितने समय में करना है, क्योंकि एक घंटे दो घंटे का पेपर होता है आपका 120 मिनट का, तो वहाँ भी आपको यही टाइम, मैं भी एक घंटे डेढ़ घंटे में पेपर को सॉल्व करती हूँ, तो आप उस लॉजिक से भी जा सकते हैं। फिर आपको करना क्या है, उसके बाद आपको क्या करना है, आप ना टाइम लिमिट बनाइए थर्टी डेज का, ठीक है ना, तीस दिन, तीस दिन को आपको कैसे कैसे करना है। पंद्रह दिन पहला आपको सारे अपने बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करने हैं, जितने भी आपके बेसिक कॉन्सेप्ट है उन सबको क्लियर करने हैं। अगर आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है तो, अगर पढ़े भी हैं तो आप क्या कर लीजिए, रिवीजन कर लीजिए।
पंद्रह दिन में बेसिक, बाकी आपको मॉक देते रहना बेसिक। उसके बाद आप लोग क्या कीजिए, डेली एक काम कीजिए, कम से कम एटलीस्ट क्या कीजिए, पंद्रह क्वेश्चन रीजनिंग के सॉल्व कीजिए, ठीक है ना, रीजनिंग के। फिर पंद्रह क्वेश्चन एटलीस्ट इंग्लिश के सॉल्व कीजिए, पंद्रह क्वेश्चन डेली ये काम करना है, पंद्रह क्वेश्चन टीचिंग एप्टीट्यूड के। और फिर आपको जीके के, जीके के कितने क्वेश्चन सॉल्व हुए, दस क्वेश्चन एटलीस्ट हिंदी के जरूर सॉल्व करें, ओके। और जीके के लिए आपको डेली कम से कम कोशिश कीजिए कि हमें आज थर्टी जीके याद करना है, चाहे कहीं से भी याद करें, इतने काम आपको करने ही करने हैं। ये आपका डेली का टारगेट होना चाहिए। इस टारगेट को पूरा होता है तो आप क्या कीजिए, सिंपली एक पेज ले लीजिए, छोटू सा, एक छोटू सा पेज ले लीजिए। पेज में आपको बताइए, लिखिएगा कि टुडे मैंने क्या किया, टुडे देकर और लिखिएगा कि आज मेरे पंद्रह क्वेश्चन टारगेट पूरे हुए, फिर पंद्रह क्वेश्चन टारगेट पूरे हुए, मॉक पूरे हो गए। उसके बाद आप दिन भर में जितना मन है खेलिए कूदिए, जो मन है कीजिए, लेकिन इतने आपको करने ही करने हैं बाय हुक एंड क्रुक। जो लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं उनका तो मैं ऑलरेडी करवाती हूँ, क्योंकि उन लोग की प्रैक्टिस उतनी हो जाती है। आप अगर एक्स्ट्रा करना चाहते हैं तो ये आपके लिए वेल एंड गुड है। अब बाकी अगर बहुत लोग, कुछ लोग होते हैं आलसी किस्म के, तो ये मत समझिए आज नहीं पढ़ूंगा कल नहीं पढ़ूंगा, क्योंकि आपके अपने पास खुद के टाइम नहीं है। अगर आपको क्रैक करना है, दो लाख रुपए बचाने हैं, तो आप इतना काम जरूर करें, क्योंकि ये बहुत आसानी चीज़ है। तो इतना आप काम कर सकते हैं तो कीजिए, क्योंकि डू एंड डाई का है, करो या मरो, उसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है दोस्तों। तो एटलीस्ट इस करंट अफेयर के लिए अगर आपको करंट अफेयर, वैसे तो आप करंट अफेयर कहीं से भी पढ़ लीजिए, तो डेली कोशिश कीजिए कम से कम करंट अफेयर हम देखते चले। तो कम से कम आप देखने के लिए बहुत सारे वीडियो यूट्यूब पे अवेलेबल हैं। अगर आप सुनना चाहते हैं तो हमारा एक खबरी चैनल है Educational rk point के नाम से, एक होगा एजुकेशनल पॉइंट के नाम से, उसे भी सुन सकते हैं। तो कोशिश कीजिए कि डेली के करंट अफेयर जरूर पढ़े, क्योंकि करंट अफेयर से आपके पाँच से सात क्वेश्चन करंट अफेयर के रहते हैं। तो आप क्या चाहते हैं क्या नहीं वो आप कर सकते हैं। तो आप इतना कर लेंगे तो आप पास कर सकते हैं। बाकी आपकी मर्जी, अगर आपने ये सोच रहा है कि मैं आज नहीं पढ़ूंगा, कल पढ़ूंगा, परसों पढ़ूंगा, परसों से पढ़ाई स्टार्ट करूंगा, तो फिर आपका कुछ नहीं होने वाला है। मुझे मत आना कहना कि फोर्टी टू, ऊपर से अपनी एक्यूरेसी सही रखना, क्योंकि आपकी नाइन्टी स्कोर मैन नाइन्टी क्वेश्चन वैसे तो नेगेटिव मार्किंग नहीं है, लेकिन नाइन्टी क्वेश्चन कर रहे हो तो आपको नाइन्टी मार्क्स आने चाहिए। और कोशिश कीजिए जब आपकी तैयारी पूरी हो जाती है तो वन हंड्रेड तक मॉक में मार्क्स में जरूर लाए। बाकी आपकी मर्जी, देख लो कि आप कहाँ हो, कितने पानी में हो, ये जानना आप पे डिपेंड करता है। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ। आई होप कि आपको ये स्ट्रेटेजी जरूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक जरूर करें। धन्यवाद। अगर आपको कोई और भी इन्फॉर्मेशन चाहिए या मुझसे जुड़ने के लिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर करें, और कुछ भी ऐसा पूछना हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। बाकी आप मेरे टेलीग्राम चैनल, व्हाट्सअप, आप मुझे कहाँ इंस्टाग्राम पे हर जगह आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। Thank you.